ये एक कंटिन्यू कहानी है, अगर अपने पहला पार्ट नहीं देखा है तो पिछले पांच पार्ट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन में हैं। बहन ने गेट खोला और मां के हाथ से सामान लेकर किचन में रख दिया और बोली मैं पानी लाती हूँ। माँ बोली राकेश क्या कर रहा है, सो रहा है क्या, तो रो।
फिर माँ ने पानी पी, चाय पी और राकेश को देखने कमरे में गई। राकेश चद्दर ओढ़कर सोने की एक्टिंग कर रहा था। माँ ने चद्दर हटाया, उसकी चीख निकल गई। माँ बोली राकेश ये क्या हाल बना रखा है, तेरे बाल ये कैसे कटे हैं, और ये मेकअप किसने किया, और कान में तेरे क्या है, ये क्या तेरे कान में इयरिंग और नाक में नोजरिंग दिख रही है। राकेश कुछ भी बोलता उससे पहले ही रोशनी कमरे में आ गई और बोली मैंने किया है। माँ बोली अरे लड़की तू पागल जो गई है क्या, लड़के को तेरे भरोसे छोड़ कर गई थी, तूने उसका क्या हाल कर दिया है। बहन हंसते हुए बोली कुछ नहीं माँ, भैया के बाल बहुत झड़ रहे थे, पूरे बिस्तर पर गिरे पड़े थे, मैं पूछा ट्रिम कर दूं, भैया बोले कर दो, तो मैंने थोड़े से ट्रिम किए पर वो सेट नहीं हो रहे थे तो थोड़े थोड़े करते हुए ये हो गया। माँ बोली पर ये मेकअप इयरिंग नोजरिंग क्यों की? रोशनी बोली जब बाल सेट हो गए तो मैंने भाई को आईना दिखाया तो मेरे पर गुस्से में चीखने लगे और बोले ये क्या कर दिया मेरे बालों को, ये तो लड़कियों के जैसे दिख रहे हैं। मैंने बोली मैं लड़की हूँ तो लड़कियों जैसी ही काटूंगी ना। फिर मैंने ही कहा कि बात तो सही है, अब आप दिख तो लड़की ही रहे हो, बस एक कमी है। तो बोले क्या? मैं बोली अभी बताती हूँ। फिर मैंने राकेश के होठ पर लिपस्टिक लगा दी और आंखों में काजल। फिर मैंने राकेश से कहा कि वो बिल्कुल मेरी क्लास की सोनल जैसे दिख रहे हैं, बस एक कमी है। ये बोले अच्छा क्या कमी है? तो मैंने इनके कान और नाक में इयरिंग और नोजपिन पहना दी, खुद बताओ कितने अच्छे लग रहे हैं। राकेश गुस्से में बोला मुझे ये सब पसंद नहीं है, चुपचाप ये सब निकालो मेरे कान और नाक से। तो रोशनी बोली चिल्ला क्यों रहे हो, निकाल दूंगी कल, पर आज तो तुम्हें ऐसे ही रहना पड़ेगा ही। राकेश के दोनों हाथ में प्लास्टर था तो बेचारा कुछ कर भी नहीं पा रहा था। रात को सबने खाना खाया, राकेश अब भी मेकअप में ही था, किसी ने किसी से बात नहीं की, बस माँ और बहन एक दूसरे को देखकर खुसुर पुशुर हंसते रहे। राकेश को पता था कि दोनों उसी पर है रहे हैं पर कर क्या सकता था। अगले दिन सुबह माँ आई, राकेश का मुंह पानी से पोछा, मेकअप छुटाया, पर इयरिंग और नोजरिंग अब भी राकेश ने पहन रखी थी। राकेश आराम से बैठकर टीवी।
देख रहा था। थोड़ी देर बाद रोशनी आई और बोली, बिना एक बात कहूँ, बिना मेकअप बहुत खराब लग रहे हो सच में, कल कितने अच्छे लग रहे थे। फिर माँ से बोली, अच्छा सच सच बताना भाई, कल अच्छा लगा रहा था या आज? माँ बोली, सच बताऊं तो कल ही अच्छा लग रहा था, आज तो आंखें सूजी हुई सी लग रही है, काजल लगने से आंखें बड़ी लगती हैं। तो बहन बोली, तो सोच क्या रही हो, ये लो माँ अपने हाथों से लगाओ। और राकेश के लाख मना करने पर भी माँ ने काजल लगा दिया। माँ हंसते हुए चलो गई। तब बहन आई और बोली, अब जब माँ ने काजल लगा ही दिया है तो लिपस्टिक से इनकार क्यों? राकेश ने माँ को आवाज़ दी, पर माँ जब तक आती तब तक तो राकेश के होठों पर लिपस्टिक लग चुकी थी। माँ ने जब ये देखा बहन को मरने दौड़ी। थोड़ी देर बाद माँ एक स्कर्ट लेकर आई और बोली, बेटा ये तौलिए को धोना है, तब तक ये पहन लो। मैं बोला, ये तो स्कर्ट है। तो माँ बोली, ये प्लास्टर के वजह से और कुछ तुम्हें फिट आएगा नहीं, इसलिए पहन लो। और फिर माँ ने राकेश को स्कर्ट पहना दी। बेचारा राकेश।
भाभी बोली, चाय अब बताओ राकेश के साथ जो हुआ उसमें किसकी गलती थी? मैं बोला, हम दोनों एक पेपर में अपने आंसर लिखेंगे जिससे हमारे आंसर अगर मैच हुए तो मैं कोई सजा नहीं मानने वाला। भाभी बोली, ठीक है। अब हम दोनों ने पेपर में अपने आंसर लिखे और रिजल्ट क्या हुआ वो अगले पार्ट में बताता हूँ।
एक लंबी कहानी है जो पार्ट्स में आएगी, इसमें सब कुछ है, Crossdressing, बॉन्डेज, रस्सी से, चैन से, दुपट्टे से, इमोशन, रोमांस, रेवेंज और प्यार। आपके कमेंट्स ही मेरा मोटिवेशन है। पांच लकी विनर मेरी इस कहानी को फ्री में एडवांस में पढ़ सकते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, लिंक BeingFaltu. फिर मेरे instagram page को फॉलो करना है, लिंक अपल सात छः आठ सात। इंस्टाग्राम पर मुझे डीएम करो फ्री स्टोरी।